अजगर करे ना नौकरी, चिड़िया करे ना काम, तो मैं क्यों दर दर भटकूं यारो। अब मैं भी करूंगा आराम।
बॉस, आपने जो कहा सुनने में तो बहुत अच्छा लगा, पर कुछ समझ नहीं आया। <laughs>
इसका मतलब है अब मैं काम नहीं, सिर्फ आराम करूंगा, बिना कैश के ऐश करूंगा। मेरे शैतानी दिमाग में एक तूफानी आइडिया आया है। मैं लोगों के घर उनका दूर का रिश्तेदार बनकर जाऊंगा और ऐश करूंगा, बढ़िया बढ़िया खाना खाऊंगा, उनसे सेवा करवाऊंगा। ए?
हेलो अंकल, आपको किससे मिलना है? ए, अरे नहीं अंकल, लेकिन बताइए तो सही कि मेरी गलती क्या है?
अंकल के बच्चे, अपने झुमरी तलैया वाले मामा को नहीं पहचानता?
ओह, झुमरी तलैया वाले मामा जी, मामा जी, सॉरी सॉरी, मैंने आपको नहीं पहचाना। अरे कब बचपन में आपसे मिला था, कितने साल गुजर गए। लेकिन मामा जी, आपको मेरा पता कैसे पता चला? हाँ?
अरे क्या पता पता लगा रखा है, अपने भांजे का पता लगाना कौन सी बड़ी बात है। अरे अब मुझे अंदर नहीं ले चलेगा।
ओ सॉरी सॉरी मामा जी, वेरी सॉरी। आइए आइए अंदर आइए प्लीज। अरे patlu, ये देखो, मेरे झुमरी तलैया वाले मामा जी आए हैं।
तुम्हारे पास हजार रुपए के छुट्टे हैं क्या? बाहर तो भिखारी खड़े हैं, मैं उन्हें देना चाहता हूँ।
अरे patlu, मेरे मामा जी बहुत ही दान पुण्य वाले आदमी हैं, इन्हें जरा हजार रुपए का छुट्टा दे दो।
ये लो साहब लोगों की तरफ से एक हजार रुपया। तुम भी क्या याद करोगे कि किस दानी लोगों से पाला पड़ा था।
ये दान आपने हमारी तरफ से किया?
मेरे पास होता तो मैं तुमसे क्यों मांगता? वैसे भी मैंने दिए या तुमने दिए, बात तो एक ही है ना। बड़ी भूख लगी है, खाने की बहुत अच्छी खुशबू आ रही है।
हाँ मामा जी हाँ, patlu ने अभी अभी खाना बनाया है, आइए खाते हैं।
ए? आ, पेट भर गया बेटा, अब मेरे पैर दबा दो। शाबाश।
मामा जी, मेरा मनपसंद नाश्ता समोसा है, आप टेस्ट करके देखो कैसे हैं। हाँ? अरे मामा जी, ये समोसे फेंक क्यों दिए?
थोड़ा खाओ और थोड़ा जानवरों को खिलाओ, बाहर भूखे डॉगीज रो रहे हैं ना।
इस मामा का ड्रामा कुछ ज्यादा ही चल रहा है। देखता हूँ बाहर क्या है, डॉगी या फिर कुछ और। ओह, तो ये मामा नहीं जॉन है। अभी इसे मजा चखाता हूँ। चाय वाले भैया सुनो, तुमसे एक काम है।
अरे मेरे लिए तो एक भी समोसा नहीं बचा।
समोसे टेस्ट कर लिए, बहुत ही अच्छे हैं। अब खाने के लिए ढेर सारे समोसे मंगा लो।
मतलब ये आप टेस्ट कर रहे थे? अरे आप तो सचमुच मेरे मामा हो।
अरे मोटू भाया, सुना है तुम्हारे झुमरी तलैया वाले मामा जी आए हैं। अब मामा जी नमस्ते, लाओ जल्दी से मेरे दस लाख रुपए। हाँ।
दस लाख? अरे कैसे दस लाख? मैं तो आपको जानता तक नहीं।
अरे motu Patlu ने मेरे इस घर के लिए दस लाख लिए थे और कहा था मेरे मामा दे देंगे, और फोन पे आपसे बात करवाई थी, आपने भी कहा था ना हाँ मैं दे दूंगा। अब लाओ।
अरे ये क्या कर रहे हो? मैं तो तुमसे कभी मिला तक नहीं, बात तक नहीं की।
अरे motu Patlu देखो जरा देखो, इनकी नीयत बदल गई है। आ, motu Patlu तुम दोनों बाहर जाओ जरा। हाँ।
चलो।
बचाओ बचाओ, पुलिस!
मामा जी।
हे डॉगीज, जाओ, उसकी जेब में हड्डी है।
अरे ये क्या मुसीबत है, बचाओ बचाओ।
अरे हंस क्यों रहे हो?
अरे वो तुम्हारा मामा नहीं, जॉन था जॉन, और वो तुम्हें उल्लू बना रहा था।
क्या?
धीरे।
बॉस, आपका तूफानी आइडिया तो फिर फेल हो गया।
चुप करो, लेकिन इस बार मेरा प्लान फेल नहीं होगा। मैं चिंगम के घर उसके बचपन का दोस्त बन के जाऊंगा।
अयो चिंगमा, अन्ना मेरा दोस्त कैसा है तुम? आ गले लग जा।
हेलो, लेकिन तुम हो कौन? मैंने तुम्हें पहचाना नहीं। नहीं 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 नहीं
नहीं पहचाना? याद करो। अन्ना अन्ना तू मेरा अन्ना, मैं तेरा तंबे, तू मेरा अन्ना।
ओ तंबी तंबी मैं तेरा अन्ना, तू मेरा तंबी मैं तेरा अन्ना। मोरी नारायण, इतने सालों बाद में।
ये सिंगमा, मैं मूरी नारायण है। आ, गले लग जा।
मोरी नारायण।
चिंगम सर कैसे हो सर? आ, आ, सर ये कौन है?
ओ ये ये मेरे बचपन का दोस्त है मोरी नारायण। अरे माँ क्या देख रहे हो? ये तो वांटेड क्रिमिनल है, वो देखो बोर्ड पे। अरे माँ, तुम इतना बड़ा अपराधी कैसे बन गया? मैं तुमको नहीं छोड़ूंगा। अरे परे पकड़ो।
ये झूठ है, ये झूठ है, मैं अपराधी नहीं हूँ।
किधर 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 गया?
ओए झटके मेरे पुत्र, वो कैसा है तू मेरा पुत्र?
ओ हाँ जी, आप कौन हो अंकल? मैंने पहचाना नहीं यार। हाँ।
ओए झटके, बड़ा साइंटिस्ट हो गया है तू, अपने चाचा को नहीं पहचाना? तो अमिरीका वाला चाचा बख्शी।
ओ मेरे चाचा जी, ओ कितने सालों बाद मिले हो यार। अब कई सालों तक जाने नहीं दूंगा, पक्का है जी।
उड़ी बाबा, इतना प्यार देख के मेरी आंखें भर आई, लेकिन तुम्हारे चाचा की आंखें नहीं भरी।
ओ यार, अभी मेरी सेवा देख के इनकी आंखें भर आएंगी। आज मैं इनको ऐसा खाना खिलाऊंगा, ऐसा खाना खिलाऊंगा कि ये कभी नहीं भूलेंगे यार।
चाचा जी नमस्ते, पहचाना हमें?
आ, ये दोनों मुसीबत बनकर हर बार कहाँ से आ जाते हैं? सॉरी, मेरा मतलब है नहीं पहचाना। बेटा तुम कौन हो?
पहले चाय नाश्ता हो जाए फिर बताती हैं।
जॉन बनेगा जॉन, जॉन बनेगा जॉन।
बाबा बाबा, छोड़ दो छोड़ दो छोड़ दो। ना मैं किसी का मामा हूँ ना चाचा हूँ।
जॉन को मारना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है। आ? जॉन, तुम रॉकेट में आसमान की सैर करने जा रहे हो। अब तुम्हारा वापस आना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है।
नहीं, अपने पक्षी चाचा को बख्श दो प्लीज।
बॉस कभी नहीं सुधरेंगे, इनके तूफानी आइडियाज।